हेलो फ्रेंड्स गूड इबनिंग कैसे आप सब उमीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे मस्त होंगे स्वस्त होंगे दोस्तों मेरा नाम संतोस यादव है सबसे पहले तो अपने चैनल इसकाई रेल्वे लाइफ में आप सभी लोगों का स्वागत करते हैं दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूँ कि मैं इंडियान रेल्वे में असिस्टेंट टेलिकाम के पोस्ट पे वर्क कर रहा हूं अभी रिसेंट्ली आट-9 महीं ने हुए मुझे ज्वाइन की हुए ठीक सेलफ स्टडी विदाओट इनी कोचिंग कौन से सलेबस को कहां से कबर करना लाइं किस सब्जेक्ट पर आपको टारगेट करना है किस सब्जेक्ट पर कम टाइम वेस्ट करना ठीक है ने पूरा प्री मेंस सब कुछ बताऊंगा आप लोगों की एक वीडियो में आपको कहीं भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि जो मेरा खुद का एक्सप्रियेंस है वह बताऊंगा और आपको मैं बता दू मेरा में केंकल इंजिनेरिंग से मैं भी ठेक किया हूं ठीक है बहार हो गया हूं तो मेरी तैयारी थोड़ी ठीक ठाक मैं कहेंगे तो मैं डिटेल में भी आप लोगों दिखा दूँगा मैं पूरा अपना स्कोर काड भी आप लोगों दिखाऊंगा कि मेरी तैयारी कैसी थी और कैसे कम टाइम में कम टाइम में कैसे हमने कभर किया था आप प्लीज वीडियो को skip मत कीजेगा एक एक step by step देखेगा और एक small request है आप लोगों से अगर आप हमारे चैनल पर ना है तो प्लीज चैनल को subscribe कर लिजेगा वेल आइकन को प्रेस कर लिजेगा क्योंकि मैं देखिए आप सब्सक्राइब करेंगे तो थोड़ा मेरे को भी मोटिवेट मतलब अंदर से मैं मैं कुछ अच्छा कर रहा हूं ठीक है तो कोई बात नहीं आप इस वीडियो को लास्ट में अपने दोस्तों तक भी शेयर कर दीजेगा और अच्छा लगेगा तो एक बार लाइक जरू कीजेगा तो चलिए बीना देर किया मैं नोटिफिकेशन के थुरू बताऊंगा कि सलेबस क्या है कैसे त्यारी करना है और हमने पिछली वैकेंसी में कैसे त्यारी किया था पूरा डिट शॉट लिस्टेट फार टाइपिंग टेस्ट ठीक है यहां पर मेरा आप लोग देख रहांगे कि 81.67 मार्क्स आया थे ठीक है लेकिन फाइनल मेरा अर्रवी एंटी पीसी में सलेक्शन नहीं हो पाया कोई बात नहीं लेकिन मैं यह वीडियो सिर्फ आप लोगों की यह लेटेल मैं दिखा रहा हूं यह देखे दोस्तों आरार भी एंटी पीसी के थुरू जो मैं एक्जाम दिया था उसका भी मतलब प्री का स्कोर काट दिखाऊंगा आप लोगों को ठीक है यह देखे प्री में मेरे 83.17 मार्क्स थे लेबल टू के लिए हम क्वालिफाई किये सचे लेबल थी के लिए लेबल फाइब के लिए लेबल खौर में मेरा सील्क्सन नंहीं हो पाया था रिकां लेबल फाइब मेरे पास स्कूर kaard नहीं है क्योंकि बहुत पुर्रानी मोबाइल में मेरे पास मोबाइल नहीं है थिसलिए दिखे आप लोगों पता होगा मेरा सवाप लिए था उसके बारें डीटेल दिया है अब आभी आप लोगो में दिखांगे साइको का एडमिट कार्ड भी अपना दिखाऊंगा ठीक है यह दिखिए दोस्तों मेरा नाम देख रहोंगे आप लोग यह कपकी एवेकेंसी का साइको की एक बैटरी टेस्ट जिसको साइको हम लोगों को कैसे त्यारी करना ठीक है लेकिन इसमें मेरा फाइनल सेलेक्शन नहीं हो पाया था क्योंकि मैं साइको में फेल हो गया था ठीक है साइको की एक बैटरी टेस्ट ओबर कंफिडेंस के चकर में मेरे को मतलब मैं जब टेस्ट देता था मॉक टेस्ट मारता था इतने अच्छे इसको राते थे ओबर कंफिडेंस के चकर में मेरा सेलेक्शन नहीं हो पाया तो और मैं खुस भी हूं कि मेरा सेलेक्शन उस टाइम प्री की तयारी कैसे करना है, मेंस की कैसे करना है, साइको का लेकिन अभी फिलाल प्री के बारे हम आप लोगों को बताऊंगा, तो चलिए अब बिना देर किये, हम सलेबस पर आते हैं, और नोटिफिकेशन पर आते हैं, ठीक है, तो once again आप लोगों बोलना चाहरा हूँ, boring मत ह तो यह गा, एक छोटी सी वीडियो, आट दस मिनट का है, आपके लाइफ को बदल सकता है, मेरा खुद का जो experience, वो मैं आप लोगों को बीच में share कर रहा हूँ, ठीक है, अलग अलग लोगों की अलग लगे strategy होगी, मैं खुद का अपना strategy आप लोगों को बताऊंगा, अच् point of India, ministry of railway का, ठीक है, different, different, अलग अलग zone wise vacancy है, कि इस zone में कितनी vacancy, vacancy तो बहुत ज्यादे नहीं है, तो vacancy पे मैं अभी बात नहीं करूँगा, अभी मैं सिर्फ बात करूँगा, आप लोगों की strategy, कैसी हमारी क्या strategy होनी चाहिए, ठीक है, तो देखिए, आप लोगों को पत होता है, आप लोगों को पता है कि ALP की जो process है, CBT first, CBT second, और एक होता है CBT, जिसको साइको बोलते हैं, ठीक है, three stage का process है, ठीक है, तो आप पहला नंबर पे आपको क्या करना, देखिए, यहाँ पर लिखा होगा, कि पहले नंबर पर आपको first stage जो है, देखिए, यहाँ पे CB CBT, CBT two, sorry, first stage, second stage, CBT, DB, last में medical, तो पहले हम लोग CBT qualify करना है, तो DB medical तो लास्ट की बात है, तो हम बात करेंगे कि आपको first stage की त्यारी कैसे करनी है, ठीक है, तो देखिए, यहाँ पर first stage के बारे में पूरा detail में लिखा हूँ, मैं आप लोगो बता रहा हूँ, आपको पता ह आपके negative marking deduct हो जाएंगे, इसमें चार subject होते हैं, उभी मैं आप लोगों बताऊंगा, और आप लोगों पता होना चाहिए, जो new candidate है, जिनको नहीं पता है, first stage only screening test है, मतलब इसमें क्या करेंगे, 15 times, 20 times, जितना विरेल वे अपने हिसाब से CBT two के लिए बुला आगा, उतने candidate क shortlist कर लेंगे, और first stage का marks final selection में add नहीं होगा, आप final selection CBT two और CBT two को मिला कर 70 और 30 के ratio पे होता, इस बार का क्या ratio अभी मैं पूरा notification नीचे जाऊंगा, तब बताऊंगा आप लोगों को, ठीक है, तो चलिए बिना देर कि आप लोगों को मैं detail में बात करता हूं कि कैसे तयारी क करनी है, ठीक है, यहाँ पर तो आप देख लेंगे कि minimum 40%, 30%, 30% और 25% लाना है, तो आप इसको मस्तमद लिजेगा कि इतना marks आप ला देंगे, तो आपका selection हो जाए, कुछ लोगों को doubt होता है, यह minimum है, इस से अगर आप कम लाएंगे, तो आप ऐसे यह बाहर चले जाएंगे, ठीक है, तो आप लोगों पता है कि इस बार कटाप बहुत हाई रहेगी, क्योंकि काफी दिनों के बाद 2018-05-06 साल वाद वेकेंसी आई है, और नमबर आप वेकेंसी बहुत कम है, ठीक है, तो कैसे त्यारी करनी है, कैसे आलग बात है, बात में वेकेंसी बढ़ भी सकता है, तो देखिए, आपको क्या करना है, यहाँ पर चार चीज है, Mathematics, Mental Ability, General Science, General Awareness, आप देखिए, दोस्तों, क्या करना है, यहाँ पर ALP का जो एकजाम होता है, ALP की एकजाम में आपको मैं बता रहा हूं, Math Origining का लेबल जो है, अगर TCS कंड़क्ट कराएगी, तो लेबल वीडियो उनके लिए बहुत फायदे मंद नहीं है, उनको तो आल्रेडी वो बहुत अच्छे से त्यारी कर चुके होंगे, लेकिन जो बीगनर है, आपको करना क्या है, पहली बात, सलेबस का, ठीक है, सलेबस की फोटो काफी निकाल कर अपने study table के सामने आपको लगा लेना और एक एक topic जैसे number system है, ठीक है, बोर्ड मास है, सारे topic को आप क्या कीजिए, पहले एक बार, एक महीने के अंदर, मैत हो reasoning के सारे topic हो, किसी एक YouTube channel, जैसे मैं फिरिम बता दे रहा हूं, साहिल सर, पुरानी वीडियो उनकी बहुत सारी math की पड़ी हुए, ठीक है, math के लिए ब पर अच्छे से उठाकर complete कर लिजे, और notes बना लिजे, ठीक है, अब आपको general science क्या करना, wifi के channel पर नीरज सरकाप, general science का video उठाकर अच्छे से proper तयार कर लिजे, फिर ही मैं बहुत सारे playlist बने हुँ, आपको कहीं, पैसे नुकसान करने की जरूरत नहीं, अगर आप किसी का course न पर लिजे, और एक आपका पटना में कोई book है, अभी उसका speedy करके, speedy करके कोई book आती है, उसको आप जरू general awareness और general science के लिए, अभी आपको मैं बता रहा हूँ, ठीक है, आपको करना क्या है, पहली बात तो math or reasoning हो गया आपको, wifi study वाले YouTube पर जाहिए, वहाँ पर math का, और reasoning का RRB NTPC के नाम से आप सर्च कीजिएगा, प्ले लिस्ट बना हुआ, वहाँ से प्रापर आप जीतना जल्दी से जल्दी, मतलब एक महीने कंदर math or reasoning पहले complete कर लिजे, अभी test देने की जरूरत नहीं, पहले complete कर लिजे, और science भी वहाँ से, ये तीन चीज़ आपका complete हो गया, अब जो journal awareness है, इसके लिए आपको क्या करना है, lucent, lucent और speedy की book आती है, railway के नाम की, ये दोनों book को आपको maximum time से, जितना जादे पढ़ सकते हैं, इसमें science भी cover हो जाएगा, आपका speedy और lucent से, ठीक है, तो आपको एक, एक महीने के अंदर ये चारो topic को पहले complete कर ले न, ठीक है, और math और math के लिए formula, math के लिए क्या किजगे, एक पतली सी copy में पूरे formula को एक जगह proper topic wise summarize करके लिख लिए जगह, तो formula last time बहुत काम आता, उसी तरके reasoning का एक दो पेज़ पे जो formula basis है, उसको भी लिख लिख लिजगा, जैसा मैं करता तो आप लोगों बता रहा हो, मेरी math क की notes एक दम पतली से copy है, एक reasoning की है, एक GS के लिए, बस तीन copy में बनाये हो, अभी तक अपने तयारी के दवरां, ठीक है, तो आपको क्या करना, जब यह आपका एक महीने के अंदर, one month के अंदर जब complete हो जाएगा, तो आपको क्या करना, टेस्ट बूक पे, टेस्ट बूक करना का है, तो आपको करना का है, पहले अपने दिमाग को भटकाना नहीं, बहुत ज़्यादे नहीं, आप सिर्फ ALP के previous year के जो टेस्ट है, उसको आप अच्छे से दीजेगा, ठीक है, अब उस टेस्ट में आप क्या किजेगा, जो current affairs के question है, current affairs के जो question होंगे, उसको आप छ तो आपका क्या होगा, current affairs, GS, science, सब कुछ तयार हो जागा, लेकिन अगर exam बहुत जल्द होने वाला होगा, तो उनकी वीडियो बहुत लेंदी होती है, तो अगर आपके पास time नहीं है, तो आप कुछ ऐसा YouTube पे channel देखेगा, जो कम time में आपको current affairs provide कराते हैं, या आप last में क् इस PD का ही, आपको मैं बता दूँ, last में exam से एक महीना पहले, एक महीना पहले, इस PD का एक book आता, सो ड़ेट सो रुपय का, उस book को आप ले लिजेगा, उस book से पढ़ लिजेगा, current आपका तियार हो जागा, तो current पर आपको जादे time बरबाद करने की ज़रूरत नहीं है, ले मेरा जो खुद का experience वो आप लोगो बता रहा हूँ, जब आपका एक महीने कंदेरे सारे complete हो जाएंगे, तो आपको test book से पहले previous year के test दे लिजेगा, जब previous year के test complete कर लेंगे, तो आपको एक roughly idea मिल जागा, ठीक है, कि question कैसे पूछ रहे हैं, जिस question में, जिस topic में आपका त्यारी हो जाएगा, उसके बाद, cbt2, psycho, इस सब की त्यारी के लिए मैं आपको बताऊंगा, कि कैसे त्यारी करना, ठीक है, उसके लिए भी बताऊंगा, लेकिन एक overview थोड़ा से मैं बता दूं, कि cbt2 जो होता, cbt2 भी same process है, syllabus same है, cbt2 में जो part B है, जिसको हम लोग trade बोलत 25 में है, सायद 53 या 54 मार्क्स थे, ठीक है, तो मैं पूरा detail आप लोगों को बताऊंगा, दोस्तों, बस आपको क्या करना है, अभी कहीं परसान नहीं होना है, vacancy बढ़ रही है, vacancy घट रही है, उसके उपर आपको परसान होने के जरूत नहीं है, आप पहले अभी से जो beginner है, आप अपने syllabus को पहले complete करना शूर कर दीजे, vacancy बढ़नी होगी, बढ़ेगी, घटनी होगी, घटी होगी, फाम तो भरना ही सभी लोगों को चाहिए, vacancy बढ़े या घटे, अगर आप dedication सा त्यारी कर रहे हैं, एक seat आप क्या और हाँ, एक चीज़ आप लोगों को और मैं बत कि सिर्फ इस में ITI, Diploma और BTEC वाले candidate होते हैं, मतलब technical candidate होते हैं, तो कटाप बहुत high नहीं जाती है, कटाप कम जाती है, क्योंकि जो technical candidate होते हैं, वह लोग क्या करते हैं, जो अच्छे candidate technical को होते हैं, वो अपनी engineering की त्यारी में लग जाते हैं, आप लोगों को अच्छे से त्यारी करना है, और कुछ भी आपको अगर डाउट है, railway से related, क्योंकि मैं इंडिया डाउट है, आपको कोई भी डाउट है, working timing से लेकर, salary से लेकर, facilities से लेकर, आप comment कर दीजेगा, मैं उससे भी related वीडियो बना दूँगा, और comment का reply मैं जरूर आप लोगों को दूँगा, तो प्लीज आप हमारे चैनल पना है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा, वेल आइकन को प्रेस कर लिजेगा,